कलाम साब कहते थे सपने वो नहीं होते जम नीन में देखते हैं बलकि सपने वो होते जमें नीन नहीं आने देते कलाम साब ने पांच बाते से बताई थी और कहा था कि हर व्यक्ति को उठने के जश्ट बात ये पांच बाते अपने आप से बोलना चाहिए वो पांच बाते आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ दोस्तो उठने के जश्टिव बात अपने आप से ये कहें कि मैं सबसे अच्छा हूँ दोस्तो गोर करने वाली बात है कि मैं सबसे अच्छा हूँ यानि इस पुरी दुनिया में दूर दूर तक मेरे comparison में कोई नहीं है अभी एक गेरी सांस लेकर अपने आप से कहिए कि मैं सबसे अच्छा हूँ अब कई लोग के मन में सवाल आ रहा होगा कि मैं सबसे अच्छा केसे हो सकता हूँ कई लोग मुझे अच्छ अच्छे बेटे हैं याँ पर मैं तो उनके सामने कुछ भी नहीं हूँ दूस्तो आपके action depend करते हैं आपकी thinking पर कि आप क्या सोचते हैं और आप क्या मानते हैं तो आपको यह मानना होगा कि मैं सबसे अच्छा हूँ अगर आप हर सोब उठने के बाद अपने आप से ये बात कहते हो कि मैं सबसे अच्छा हूँ और अगर इस बात का अपने मान लिया ते एक दिन येसा जरूर आएगा जब आप सबसे अच्छे होंगे दोस्तों दूसरी बात जो कि हर सुब उठने के बाद आपको अपने अपसे कहनी है वो ये है कि मैं यह कर सकता हूँ दोस्तों हर इंसान की जिंदगी में एक सपना होता है लेकिन आते से ज़्यादा इसे लोग होते हैं जुन सपनों को पूरा ही नहीं कर पाते हैं और उसका सिर्फ एक ही रिजन है कि वो खुद पर विश्वास नहीं कर पाते तो अपने आप पर विश्वास करिये और हर सुब उठने के बाद अपने आपसे कही है कि मैं यह कर सकता हूँ तीसरी बात जो हर सुब अपने आपसे कहीनी है कि भगवान हमेशा मेरे साथ है दोस्तों हरी इंसन के साथ जब भी कोई बूरी गटना होती है तो उसके मूँ से सिर्फ एक ही बात निकलती है कि इसा मेरे साथ ही क्यों हुआ भगवान ने इसा मेरे साथ ही क्यों किया दोस्तों भगवान पर विश्वास बनाए रखें कि आपको लगता है कि भगवान किसी के साथ बुरा कर सकते हैं भगवान जो कुछ भी हमारे साथ करते हैं उसमें किसी न किसी का भला जरूर होता है हो सकता है उसमें हमारा भला ना हो लेकिन हमारी वज़े से किसी दूसरे का भला चरूर हो सकता है इसलिए भगवान पर हमेशा विश्वास बनाय रखें और अपने आप से कहें कि भगवान हमेशा मेरे साथ है चोती बात जो अपने आप से कहीनी है कि मैं एक विजेता हूँ आदे से जादा लोग हारे हुए है और जब भी जिन्दगी में हार जाते है तो वो हारा हुआ ही मानते है कभी अपने आप से नहीं कहते कि मैं एक विजेता हूँ जरा मान कर तो देखो कि मैं एक विजेता हूँ जैसे ही आप अपने आप से बात कहोगे कि मैं एक विजेता हूँ आपके actions जो होंगे वो winner के जैसे होंगे ना कि एक loser की तरह तो ज़रा सोचिए कि आपके actions winner की तरह होंगे तो कि आप एक winner नहीं है दोस्तो पांचवी बात अपने आपसे जो कहिना है वो है कि आज का दिन मेरा दिन है आज तक जो भी हुआ सो हुआ लेकिन आज का दिन मेरा दिन है इस दिन को मैं अपनी जिन्दगी का सबसे बेश्ट दिन बनाऊँगा अगर आज भी आपने वही किया है जो कल तक आप करते आये थे तो आज भी आपको उतना ही मिलेगा जितना कि आपको कल तक मिलता आया है आपकी सकसे डिपेंड करती है कि आप हर रोज क्या काम करते है और जो भी आप काम करते हैं उस काम को कितने अच्छे तरीके से करते हैं तो हर सुबह उटने के बाद अपने आपसे कहिए कि आज का दिन मेरा दिन है और इस दिन को मैं अपनी जिन्देगी का सबसे बेश्ट दिन बनाऊंगा चलिए दोस्तों उन पांचों वातों को एक साथ देख लेते हैं जो आपको सुबह उटकर अपने आपसे बोलना है मैं सब सच्छा हूँ मैं यह कर सकता हूँ भगवान हमेशा मेरे साथ है मैं एक विजिता हूँ और आज का दिन मेरा दिन है दोस्तों अगर आप इसे और भी वीडियोज चाहते हैं तो मारे चनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करते हैं मैं आपसे मिलूँग अगले वीडियो में जै हिन, जै भारत